Audio Jungle.
नीतीश कुमार कैबिनेट में शिक्षा मंत्री का पद संभाल रहे मेवालाल चौधरी को महज दो घंटे के भीतर ही अपना इस्तीफा देना पड़ा है। मुंगेर के तारापुर विधानसभा सीट से जीते मेवालाल चौधरी को नीतीश सरकार में शिक्षा मंत्री बनाया गया था। मेवालाल चौधरी ने शिक्षा विभाग संभाल लिया और शिक्षा मंत्री के पद संभालने के दो घंटे के अंदर मेवालाल चौधरी ने अपना इस्तीफा दे दिया है। हालांकि मेवालाल चौधरी ने इस्तीफा मुख्यमंत्री के निर्देश पर दिया है। पद संभालने के बाद मेवालाल चौधरी ने कहा था कि विरोधियों की ओर से उनके ऊपर लगाए गए आरोप बेबुनियाद हैं, उनके ऊपर कोई चार्जशीट नहीं है। पत्नी की मृत्यु से जुड़े सवाल पर उन्होंने कहा था कि जिस आईपीएस अधिकारी ने यह आरोप लगाया है उसके खिलाफ वो 50 करोड़ रुपए का मानहानि का मुकदमा दर्ज करेंगे। उन्होंने कहा कि उनके खिलाफ कोई तथ्य नहीं है जिसकी जांच की बात हो। आपको बता दें कि मेवालाल चौधरी को शिक्षा मंत्री बनाने की घोषणा के बाद से ही बिहार की राजनीति गर्मा गई थी। दरअसल उनके बिहार एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी सबौर में वीसी रहते प्रोफेसर नियुक्ति में धांधली की बात सामने आई थी। तत्कालीन वीसी रहे मेवालाल चौधरी पर आरोप लगने के बाद राज्यपाल के आदेश पर जांच कराई गई थी। हाईकोर्ट के पूर्व जस्टिस की जांच में उन पर लगे सारे आरोप सही पाए गए थे। इस केस में मेवालाल चौधरी का भतीजा गिरफ्तार भी हुआ था। वहीं पूर्व वीसी मेवालाल चौधरी पर सबौर थाने में एक मामला दर्ज किया गया था। मेवालाल चौधरी ने आज जैसे ही शिक्षा विभाग पहुंचकर अपना विभाग संभाला, वहां उनको बधाई देने वालों की तांता लग गया। काफी सारे गुलदस्ते उनको लोगों ने भेंट की, लेकिन किसी को यह पता भी नहीं था कि ये गुलदस्ते किसी और के काम आएंगे और वो सारे गुलदस्ते विभाग में ही पड़े रह गए, क्योंकि जैसे ही मुख्यमंत्री का निर्देश आया, मेवालाल चौधरी मुख्यमंत्री निवास पहुंचकर अपना इस्तीफा सौंप दिया और सारे गुलदस्ते उनके दफ्तर में ऐसे ही पड़े रह गए। आपको बता दें कि मेवालाल चौधरी के शिक्षा मंत्री बनाने पर तेजस्वी यादव ने शिक्षा मंत्री पर भ्रष्टाचार का आरोप लगाते हुए नीतीश कुमार सरकार पर निशाना साधा था।
तेजस्वी यादव ने ट्वीट कर आरोप लगाया कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने असिस्टेंट प्रोफेसर की नियुक्ति और भवन निर्माण में भ्रष्टाचार के गंभीर मामलों के आरोपी को शिक्षा मंत्री बनाया है। उन पर आईपीसी की धारा 409, 420, 467, 468, 471 और 120 बी के तहत मुकदमा दर्ज है। तेजस्वी ने राज्य सरकार से सवाल पूछा कि क्या मेवालाल चौधरी को शिक्षा मंत्री बनाकर भ्रष्टाचार का इनाम और लूट की खुली छूट दी गई है। इस मामले को लेकर मेवालाल जब शिक्षा विभाग का पदभार ग्रहण कर रहे थे, उसी बीच नीतीश कुमार ने मेवालाल को इस्तीफा सौंपने का निर्देश दे दिया और दो घंटे के अंदर ही मेवालाल चौधरी शिक्षा मंत्री की कुर्सी से दूर हो गए।
अब बताइए, अगर उनकी पत्नी के बारे में हम अगर ब्लेम करें तो ये आपके इमोशनल, ये सब तो आप एक ऐसा वो जो आदमी ने लगाया है, हमें लगता है कि वो इस युग का आदमी नहीं है, ना संस्कारी है, ना संस्कृति, ना संस्कृति ना सभ्यता जानते हैं।
सर इधर भी देख के बोलिएगा।
हम आपको बता दें, उनके ऊपर हम लीगल नोटिस दे रहे हैं और पचास हजार का मानहानि दावा हम कोर्ट के थ्रू दावा दे रहे हैं। पचास करोड़। पचास हजार करोड़ का दावा हम उनको ठोक रहे हैं। और बहुत अरे मुख्यमंत्री कटसी कॉल था भाई, और कुछ नहीं था।
मुख्यमंत्री जी ने कल बुलाया था आपको, क्या बात हुई है आप? सर एक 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 सवाल है, एक सवाल लास्ट है।
Thank you very much, thank you.
पिछले सात महीने से स्कूल बंद है, प्राइमरी स्कूल जो है, उनको खोलने के लिए क्या है, क्या प्लानिंग है आपकी?
आप, आप जरा हमको ऑफिसर से मीटिंग करने लीजिए ना।
एक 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 क्या, क्योंकि स्कूल बंद है लंबे समय से।
देखिए, देखिए, सुन लीजिए, अब, अब, अब हो गया, अब आइए सब्जेक्ट शिक्षा के ऊपर आइए।
शिक्षा मंत्री का पद संभाले मेवालाल चौधरी जब तक अपने विभाग के बारे में कुछ डिटेल बात करते, अधिकारियों से मिलते, तब तक मुख्यमंत्री का निर्देश आ गया और उनको इस्तीफा देने की बात कही गई। मेवालाल चौधरी शिक्षा विभाग से सीधे निकले और मुख्यमंत्री निवास पहुंच गए और महज दो घंटे के लिए वो शिक्षा मंत्री बने और दो घंटे के अंदर ही पिछले आरोपों की वजह से उनको इस्तीफा देना पड़ा। यह बिहार में पहली घटना नहीं है। नीतीश कुमार सरकार में इससे पहले भी एक बड़े मंत्री को इसी तरह आरोपों के कारण इस्तीफा देना पड़ा था। मेवालाल चौधरी के इस्तीफे के बाद नीरज कुमार ने एक ट्वीट कर यह कहा कि यह मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की ही सरकार में हो सकता है, जहां पर क्राइम, कम्युनलिज्म और करप्शन पर कोई समझौता नहीं है, जीरो टॉलरेंस है।
नीरज कुमार ने विपक्ष के नेता तेजस्वी यादव पर निशाना साधा और कहा कि अब उनको भी बड़प्पन दिखानी चाहिए और उनके ऊपर जो आरोप हैं उसको लेकर के उनको भी अब पहल करनी चाहिए। बहरहाल नीतीश कुमार सरकार में मेवालाल चौधरी के इस्तीफे से बिहार में गरमाई राजनीति एक बार तो ठंडा पड़ जाएगी, लेकिन ये पहली दफा है कि नीतीश कुमार सरकार में जितने मंत्री बनाए गए हैं सारे के सारे करोड़पति हैं, सारे के ऊपर आपराधिक मामले दर्ज हैं और ऐसे में नीतीश कुमार अपने मंत्रिमंडल को कैसे चलाएंगे ये आने वाला कल ही बताएगा। पटना से khulasa के लिए अनु प्रकाश की रिपोर्ट।
Audio Jungle.